हेलो बच्चों, अब हमारा टॉपिक है torosional pendulum. Torosional pendulum क्या होता है? जैसे सिंपल पेंडुलम होता है कि उसमें हम किसी बॉब को किसी स्ट्रिंग में बांधकर उसके मीन पॉइंट से थोड़ा डिस्प्लेस करते हैं तो वो ऑसिलेशन स्टार्ट करती है, ठीक है। इसमें हम क्या काम करते हैं, इसमें किसी बॉडी को, जैसे कोई डिस्क है, उसको सेंटर पर से किसी वायर से अटैच करके, है ना, किसी पॉइंट से बांध कर यहाँ पर हम इसको वर्टिकली लटका दें, हैंग कर दें, तो अगर हम इसको रोटेट करें तो इसका जो वायर होगा उसमें ट्विस्ट, यानी वो ऐंठन आएगी उसमें ना, वो ऐंठ जाएगा, उसमें ट्विस्टिंग होगी, ठीक है। और जैसे ही हम इसको रोटेट करेंगे तो रोटेट करने के लिए इस पर हम एक टॉर्क अप्लाई करेंगे इस बॉडी पर। जैसे ये कोई डिस्क है, इस डिस्क पर हम टॉर्क अप्लाई करेंगे तो ये टॉर्क हमारा किसमें रिस्टोर होगा, इसके, इसको ऐंठन प्रोवाइड कराएगा, ट्विस्टिंग करेगा इसकी वायर की, ठीक है, और इसमें रिस्टोर हो जाएगा। और ये रिस्टोर टॉर्क जैसे हम एक्सटर्नल फोर्स रिमूव करेंगे तो ये जो रिस्टोर टॉर्क है वो बॉडी को अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट कराएगा। यानी हमने अगर कोई बॉडी इस तरह से रोटेट कराई है, ठीक है, तो ये ऐंठन आ गई, तो जैसे ही ये रिमूव होगा तो ये बॉडी एक साथ अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट होगी और लगातार इस तरह से रोटेशन इसमें होगा, ठीक हो, ठीक है। तो इस कंडीशन में जो बॉडी ऑसिलेशन करेगी उन्हीं को हम टोरोशनल ऑसिलेशंस कहते हैं और सिस्टम को बोलेंगे torosional pendulum, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमने मान लिया जो टॉर्क है वो जितना हम ज़्यादा टॉर्क अप्लाई करेंगे उतना ही ज़्यादा ये ट्विस्ट होगा, और जितना ज़्यादा ट्विस्ट इसमें आएगा वायर में, एंगल ऑफ ट्विस्ट जो होगा वो उतना ही ज़्यादा होगा, ठीक है। और इस हिसाब से टॉ is equal हो जाएगा सी फाई, जहाँ सी क्या है टोरोशनल कोफिशिएंट, और इसकी वैल्यू होती है pi r square eta upon two L, जहाँ ईटा इसकी रिजिडिटी है और एल इस वायर की लेंथ, are इसकी रेडियस, ठीक है। अब हमें पता है रोटेशन में, रोटेशनल मोशन में टॉर्क क्या होता है, आई अल्फा, इसको हम सी फाई लिखेंगे, और यहां से हम लिख सकते हैं alpha upon phi is equal to alpha upon phi, या फाई अपॉन अल्फा कर देते हैं ना, phi upon alpha is equal to I upon C, ये एक रेशो आ गया। और यहां से हम टाइम पीरियड निकालेंगे। टाइम पीरियड क्या होता है, T is equal to two pi displacement upon acceleration, phi तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो गया और ये एंगुलर एक्सेलरेशन हो गया अल्फा। तो फाई अपॉन अल्फा जो रेशो आई अपॉन सी यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा T is equal to two pi under root I upon C, ठीक है। ये इस सिस्टम का टाइम पीरियड हो गया, ठीक। जो ऑसिलेशंस होंगे बॉडी में उसका टाइम पीरियड होगा T is equal to two pi under root I upon C. I क्या हो जाएगा, इस बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। Thank you.